Jai Hind Dosto, आप सबका Sleepy Classes में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज है 10th मई ट्यूसडे, और आज की एडिटोरियल डिस्कशन में दोस्तों हम तीन रेलेवेंट एडिटोरियल्स डिस्कस करेंगे। दोस्तों आज क्योंकि ट्यूसडे है तो आज काफ़ी अच्छी कवरेज सी राजा मोहन के आर्टिकल की रहती है। हर ट्यूसडे को C Raja Mohan article Indian Express में लिखते हैं इंटरनेशनल रिलेशन से रिलेटेड। तो आज दो आर्टिकल्स हम आईआर से डिस्कस करेंगे। एक तो जो सी राजा मोहन ने लिखा है USA and Asia after Ukraine, यानी कि यहाँ पे ये बात करी जा रही है कि भाई यूएसए का जो वादा था, अब जो बाइडेन जब से प्रेसिडेंट बने थे तब से उन्होंने अपनी जो फोकस है, जो अपना एनर्जी है, वो इंडो पैसिफिक में ज़्यादा ओरिएंटेड रखी थी। तो क्या अमेरिका अभी भी बैलेंस कर पाएगा? अमेरिका क्या अभी भी उतना बैलेंस मेंटेन कर पाएगा? Because at the moment America की अटेंशन यूरोप में भी है, जो यूक्रेन में झगड़ा पिछले तीन महीने से चल रहा है। तो कितना अमेरिका सक्षम रहेगा इंडो पैसिफिक को भी अपना प्रायोरिटी बनाने के लिए, तो ये बात हम डिस्कस करेंगे। फिर हम बात करेंगे इंडिया जर्मनी टाइज के रिगार्डिंग, ये हिंदू में आर्टिकल आया है। Now again जैसे आपको पता है कि अभी रिसेंटली प्रधानमंत्री जी अभी यूरोप के दौरे पे गए थे। अब इंडिया जर्मनी के रिश्तों को लेकर बहुत सारी बातें पहले भी करी गई हैं। कितना आने वाले समय में इंडिया जर्मनी के जो रिश्ते हैं किस बुनियाद पे वो आगे और स्ट्रेंथन हो सकते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे। क्या पोटेंशियल है इंडिया जर्मनी के रिलेशन का। और दोस्तों अंत में हम बात करेंगे एक आर्टिकल जो कि हिंदू में आया है, इंडियन डायस्पोरा से रिलेटेड है ये, इंपॉर्टेंस ऑफ एमिग्रेंट्स की बात करेंगे, significant significance of foreign remittance की बात करेंगे, जो वो इनकम अर्न करते हैं। अब हर कोई तो सुंदर पिचाई या सत्य नडेला नहीं बन पाता, काफ़ी सारे सेमी स्किल्ड हमारे माइग्रेंट्स भाई भी हैं जो बाहर काम करते हैं। तो अगर हम दुनिया भर में बात करें, लगभग डेढ़ करोड़ इंडियंस हैं जो कि दुनिया भर में रहते हैं, अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में, न्यूजीलैंड में, गल्फ नेशंस में। तो क्या सिग्निफिकेंस है उनकी इकॉनमी के लिए, वो हमारी इकॉनमी में कैसे कंट्रीब्यूट करते हैं, और ऐसी क्या पॉलिसी है सरकार के द्वारा जो बनाई गई है जो कि उनकी सेफ्टी को इंश्योर कर सके। तो ये सब बातें हम डिस्कस करेंगे। और दोस्तों हमारे ये टॉपिक्स जो हैं 50 इंपॉर्टेंट टॉपिक्स रिवीजन सीरीज के चल रहे हैं। आज साइंस का था, कल येस्टरडे श्रद्धा मैम ने ज्योग्राफी का लिया था, आज धर्मेंद्र सर ने साइंस का लिया था। तो दोस्तों आप शेड्यूल देख सकते हैं, ये ना वीक वन, तो अभी ये पहला हफ्ता है, है ना। तो जैसे आज मंडे कल था तो ज्योग्राफी का था, आज साइंस एंड टेक का था, कल पॉलिटी का होगा बारह बजे। तो ये वीक वन का शेड्यूल है, ये वीक टू का, ये वीक थ्री का। आप इसको देख लेना, आप इसको फॉलो करते रहना ताकि आपको आप कोई लेक्चर मिस ना करें जो ये टॉपिक्स डिस्कस हो रहे हैं, because prelims बहुत पास में है। तो इस वक्त क्विक रिविजन में आपके बहुत ये मददगार रहेंगे टॉपिक सारे। चलिए तो शुरू करते हैं चर्चा। USA and Asia after Ukraine, C Raja Mohan ने लिखा है। देखिए अब जो बाइडेन की बात करें, देखिए अब तीन महीने पहले जब रशिया, अब तीन महीने होने ही वाले हैं रशिया यूक्रेन के झगड़े को, तो बहुत सारे लोगों ने इस बात को सवाल उठाया था कि भाई जो बाइडेन जब प्रेसिडेंट बने थे तो उन्होंने चलो अफगानिस्तान से अपने आप को विड्रॉ कर लिया अमेरिकन फोर्सेस को, ये कहा कि भाई अभी हमारे लिए सबसे बड़ी सरदर्दी अफगानिस्तान तालिबान ये नहीं है, अभी हमारे लिए सबसे बड़ी सरदर्दी चाइना है।
और इंडिया के लिए भी सबसे बड़ी सिरदर्दी चाइना ही है। दो साल से हमारे, कितने सालों से, चलो दो साल तो क्या, सब सिक्सटी सिक्सटी फाइव ईयर से हमारे चाइना के साथ टेरिटोरियल डिस्प्यूट्स चलते आ रहे हैं। तो तीन चार महीने पहले जब ये सवाल पूछा गया दिल्ली में कि भाई अमेरिका अब यूक्रेन में इतनी इन्वॉल्वमेंट अगर दिखाता है तो अमेरिका की जो अटेंशन है इंडो पैसिफिक में उसका क्या, क्या अमेरिका इंडो पैसिफिक को इग्नोर कर देगा? बिकॉज क्वाड, ऑकस, ये सब जो ब्लॉक्स हैं, अलायंसेज हैं, बनाए गए हैं चाइना को कंटेन करने के लिए। लेकिन जो बाइडन ये कहना चाह रहे हैं कि भाई इंडो पैसिफिक अभी भी मेरे एजेंडा पे है, अभी भी मेरी प्रायोरिटी पे है। तो जो बाइडन हाल ही में अभी आउटरीच कर रहे हैं एशियान के लीडर्स को। तो इनफैक्ट जो जो बाइडन की मीटिंग है with the leaders of ASEAN वो इसी हफ्ते में है, इन वॉशिंगटन अमेरिका में है। उसके बाद वो ट्रैवल करेंगे साउथ कोरिया और टोक्यो, जापान जाएंगे। जापान में देखिए अभी उनको आए को अभी देखिए अभी उनको आए को साल सवा साल ही हुआ है, लेकिन अभी within the what fifteen month sixteen month जितना टाइम उनको हुआ आए को, अब ये तीसरी क्वाड लीडर्स की मीटिंग होने वाली है टोक्यो में। तो दैट शोज कि क्वाड में उन्होंने बहुत इन्वेस्ट किया है और क्वाड को वो इग्नोर नहीं कर सकते, इंडो पैसिफिक को वो इग्नोर नहीं कर सकते हैं। अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी के लिए इंडो पैसिफिक बहुत कोर एक कंपोनेंट है। हालांकि चाइना में लोग मजाक उड़ाते हैं, चाइना में कहते हैं कि इंडो पैसिफिक तो ये अमेरिका ने टर्म दे दिया, एक्चुअल में तो ये एशिया पैसिफिक है, राइट। तो ये अब इस बात पे भी विवाद होता है, इस बात पे भी बहुत सारे जो चाइनीज़ कमेंटेटर्स हैं, चाइनीज़ जो इंटरनेशनल कॉलमनिस्ट हैं, वो इस बात को नहीं एक्सेप्ट करते कि ये इंडो पैसिफिक है, बिकॉज ऑब्वियसली अमेरिका बहुत लुक फॉरवर्ड करता है इंडिया को भी इस रीजन में as the net security provider, right. Now अब सो बाइडन ये कह रहे हैं कि ठीक है, देखिए आफ्टर ऑल किसी भी, आप कितने मर्जी ताकतवर हो, जितने मर्जी आपके पास आपके पास टेक्नोलॉजी है, आपके पास आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, आप जितना मर्जी मिसाइल्स बना सकते हो, न्यूक्लियर बॉम्ब्स बना सकते हो, जितने मर्जी आप ताकतवर हो, लेकिन एक बैलेंस करना, देखिए खास करके अभी जब यूक्रेन में लड़ाई चल रही है और इंडो पैसिफिक में चलो अभी लड़ाई तो नहीं है, लेकिन एक वो प्रायोरिटी बनाए रखना किसी भी ताकतवर देश के लिए बहुत मुश्किल काम होगा। It is very hard to concentrate the resources of any hard और और any powerful state in the two distinct theatres, one is of Europe and one is of your Indo Pacific. Now commitment to Indo Pacific की अगर हम बात करें, देखिए दोस्तों when Biden came to power तो उसने ये बात बहुत स्पष्ट करी थी कि भाई इंडो पैसिफिक मेरी हाईएस्ट प्रायोरिटी बनने वाली है, चाइना को कंटेन करना है। इनफैक्ट आज के टाइम की भी अगर हम बात करें, जो डायरेक्टर हैं सीआईए के बिल बर्न्स, उनका ये कहना है कि रशिया से भी बड़ी जो हेडेक है हमारे लिए वो चाइना है, ठीक है। तो अब जो सीआईए के डायरेक्टर हैं वो क्या कहते हैं कि जो जी जिनपिंग का जो चाइना है was and will remain to be the biggest geopolitical challenge for us, not Russia. हाँ ये जरूर है कि चलो पुतिन के रशिया की बात करें, ठीक है, अभी यूक्रेन रशिया के बीच में लड़ाई चल रही है, इतना ज्यादा वो व्लादिमीर पुतिन को या रशिया को सीरियस नहीं लेते, लेकिन अगेन अंडर एस्टिमेट नहीं किया जा सकता जो थ्रेट परसेप्शन रशिया के टुवर्ड से भी है। तो हमने ये बात पहले भी डिस्कस करी थी कि पिछले साल 2021 में जो बाइडन ने एक मीटिंग भी रखी थी पुतिन के साथ। तो जो बाइडन और पुतिन ने बैठ के बात करी थी कि भाई देखो अभी जो भी हमारे मसले यूरोप में हैं, उसको हम आराम से एमिकेबली रिजॉल्व कर लेते हैं, because अभी मेरा जो एजेंडा है वो अफगानिस्तान से विड्रॉ करके इंडो पैसिफिक में होने वाला है। तो अगर हम अपना समझौता कर सकें, यूरोप के जो भी डिस्प्यूट्स हैं वो थोड़ा हम रिजॉल्व कर सकें, ताकि किसी तरह से अमेरिका की इन्वॉल्वमेंट यूरोप में ज़्यादा ना हो। लेकिन व्लादिमीर पुतिन अब व्लादिमीर पुतिन है, अब उन्होंने तो नहीं इस बात को माना। व्लादिमीर पुतिन की तो दोस्ती अब जी जिनपिंग के साथ और भी गहरी हो चुकी है। इनफैक्ट ये यूक्रेन के ऊपर इन्वेड करने से पहले जो विंटर ओलंपिक्स, जो बीजिंग ओलंपिक्स जो चाइना में चल रहे थे, तो वहाँ पे व्लादिमीर पुतिन ने बहुत कैटेगोरिकली डिक्लेयर किया जी जिनपिंग के साथ हाथ मिला के कि जो हमारी दोस्ती है, हमारी पार्टनरशिप है, वो विदाउट लिमिट्स है। ठीक है, इसके कारण एक जो कमिटमेंट है अमेरिका के लिए इंडो पैसिफिक के लिए बनाए रखना मुश्किल था, लेकिन इम्पॉसिबल नहीं है। तो जो बाइडन बहुत क्लियर है that may be आज के टाइम पे हमारी जो एनर्जीज हैं, रिसोर्सेज हैं, वो यूरोप में कंसंट्रेटेड है, बट डजंट मीन कि इंडो पैसिफिक को हम भूल गए हैं। Now let's talk about reality versus some assumptions. देखिए, बहुत सारे कमेंटेटर्स ने कहा कि देखो अमेरिका ये वो अमेरिका नहीं है, you know Ronald Reagan के टाइम का, बिल क्लिंटन के टाइम का, जॉर्ज बुश के टाइम का, ये अमेरिका बहुत वीक हो चुका है और जो बाइडन एक बहुत वीक रूलर है। आ, लेकिन चलो अब फिर ये बात भी है कि यूरोपियन यूनियन बहुत वीक है, नेटो बहुत वीक है, किसी काम का नहीं है। आज तीन महीने हो गए हैं, यूक्रेन की फोर्सेस और यूक्रेन के लोग अभी भी डटे हुए हैं। रशिया अभी भी ये वॉर नहीं जीत पाया है। यूक्रेन के लोगों ने बहुत रेजिलियंस दिखाई है, यूक्रेन की आर्मी ने बहुत रेजिलियंस दिखाई है, वो तब जब यूक्रेन के लोगों के पास इतने रिसोर्सेज नहीं हैं as compare to the Russian army. और अगर चाइना की भी बात करें तो चाइना भी आज के टाइम पे डिफेंसिव पे है। अब ये जो आइडिया है कि चाइना भी बहुत कुछ गेन करेगा, कल को चाइना भी कहेगा जी ताइवान के ऊपर मैं इन्वेड करने वाला हूँ, ताइवान भी चाइनीज टेरिटरी है, ये है वो है, अब ये आइडिया भी कहीं ना कहीं थोड़ा फीका होता दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो इस करके रियलिटी वर्सेस अजम्पशंस की बात यहाँ पे यही करी गई कि अमेरिका अभी भी रेलेवेंट है। आप अमेरिका को कह सकते हैं कि अमेरिका वीक हो गया है, जो बाइडन ऐसा है वैसा है, लेकिन अमेरिका इररेलेवेंट नहीं बनने वाला। ना अमेरिका मेकिंग अ कमबैक, देखिए अब ये Tokyo summit of Quad leaders है, this is the third in fifteen months. ठीक है ना, that shows कि क्वाड कितना इंपॉर्टेंट एजेंडा है। ना देखिए अब दोस्तों यहाँ पे ये बात भी आती है दैट चलो अब क्वाड की बात तो देखिए वैसे तो 2007 में शिंजो आबे ने करी थी, जो जापान के प्राइम मिनिस्टर थे पहली बार, लेकिन क्वाड को लेके ज़्यादा एक्टिव जो हमने सिनर्जी देखी है वो कब देखी है? पिछले साल सवा साल में देखी है। इससे पहले तो क्वाड को लेकर इतनी ज़्यादा बात नहीं करी गई थी। चाइना को कंटेन करने की बात पिछले साल डेढ़ साल में हम ज़्यादा देख रहे हैं। ठीक है, अब पिछले साल थोड़ा लग भी रहा था कि ये सब इनिशिएटिव्स क्वाड, ऑकस, अमेरिका पता नहीं कितना स्टैंड कर पाएगा चाइना के अगेंस्ट, because China का जो एडवांस था इंडो पैसिफिक में, साउथ चाइना सी में या ईस्ट एशिया में काफ़ी ज़्यादा था। ठीक है, अब उसके अलावा कुछ सेटबैक्स भी अमेरिका के लिए अमेरिका के लिए रहे हैं। अभी हाल ही में चाइना एंड सोलोमन आइलैंड्स ने एक सिक्योरिटी पैक्ट साइन करा है। अब इससे इसके चलते अब स्ट्रेटेजिकली चाइना की जो मिलिट्री प्रेजेंस है साउथ पैसिफिक में वो बढ़ सकती है, और ये अमेरिका के लिए खतरा है because America की भी बहुत एक्टिव मिलिट्री प्रेजेंस रहती है साउथ पैसिफिक में। ठीक है, लेकिन अमेरिका बार बार ये कह रहा था look we are here to stay, हम हार नहीं मानने वाले हैं, हमारे बहुत सारे मल्टीपल चैलेंजेस हैं यूरोप में भी, इंडो पैसिफिक में, लेकिन जो हमारा सबसे बड़ा चैलेंज है वो आज के टाइम पे चाइना है, और उसको कंटेन करने के लिए हम पूरी अपनी एनर्जी लगाएंगे, पूरा फोकस इंडो पैसिफिक में रखेंगे। फिर यहां पे एक बात आती है मिनीलेटरलिज्म की।
देखिए मिनी लेटरलिज्म का ज़माना है, छोटी छोटी तीन तीन चार चार जो देश हैं वो अलायंस बना रहे हैं, क्वाड है, ऑकस है, रेसिप्रोकल एक्सेस अग्रीमेंट है, लाइक माइंडेड डेमोक्रेसीज आके अलायंस बना रहे हैं। अब जो बाइडन एक बात बहुत क्रिटिकली कह रहे हैं दैट देखिए बहुत लाड प्यार हो गया, ठीक है, डोनाल्ड ट्रंप ने भी बहुत कहा था कि देखिए <clears throat> कब तक अमेरिका नेटो के चेक्स काट काट के देता रहेगा, ठीक है, कब तक अमेरिका की सरदर्दी बनी रहेगी कि जी सिक्योरिटी प्रोवाइड करनी यूरोप को या इंडो पैसिफिक को। तो जो बाइडन बहुत कैटेगोरिकली कह रहे हैं भाई जो देश रशिया के खिलाफ है या जो देश चाइना के खिलाफ है, आपकी सरदर्दी है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हमारी भी प्रॉब्लम्स है रशिया के साथ, चाइना के साथ, तो मिलके काम करेंगे, अकेला मैं नहीं काम करने वाला हूं, अकेला आप मेरे कंधों पे यानी कि अमेरिका के कंधों पे आप नहीं तीर लगा सकते हैं, आपको पार्टनरशिप दिखानी पड़ेगी, अलायंसेस बनाने पड़ेंगे। तो लाइक माइंडेड डेमोक्रेसीज की बात हो रही है। उसके अलावा हाँ ये सब बातें climate change, vaccine diplomacy, pandemic etcetera etcetera, ये सब बातें भी हैं जो कि लो हैंगिंग फ्रूट्स हैं जो कि इन अलायंसेज में जरूर, जरूर इंक्लूड किए जाते हैं। लेकिन अमेरिका बहुत कैटेगोरिकली क्लियर है that look we have to empower our allies, we have to strengthen our friends, ठीक है। अब ये रशिया का जो इन्वेजन हुआ है यूक्रेन में, इसी बहाने नेटो को भी थोड़ा एक न्यू एनर्जी देखने को मिली है, NATO has also been reinvigorated. बहुत बार इस बात को लेके <clears throat> criticism भी हुआ है कि जो यूरोपियन सिक्योरिटी आर्किटेक्चर है वो इतना वीक क्यों है। ना चाइना का यूनिलेटरलिज्म, तो अगर हम एक तरफ मिनीलेटरलिज्म की बात कर रहे हैं, AUKUS, Quad, reciprocal access agreement, वो मिनीलेटरलिज्म का इंक्रीज होने का, स्ट्रेंथन होने का कारण क्या है? वो है चाइना का यूनिलेटरलिज्म। ये चाइना की जो मस्कुलर पॉलिसीज हैं, जी जिनपिंग की जो मस्कुलर पॉलिसीज हैं, इस तरह की पॉलिसीज जो हैं वो बढ़ावा दे रही हैं तीन चार देशों को, जैसे Japan Australia, Japan Australia India America, या अगर हम बात करें यूएसए, यूके और ऑस्ट्रेलिया की, कि वो अलायंसेस बनाए। और उसके अलावा अमेरिका इस बात को लेकर भी बहुत स्पष्ट है कि भाई चलो अलायंसेस तो एक तो इंडो पैसिफिक में हम बना रहे हैं, लेकिन अमेरिका यूरोपियन यूनियन के देशों को भी रोप इन कर रहा है कि कैसे वो भी अपनी जो फोकस है, अपनी जो एनर्जी है वो टुवर्ड्स इंडो पैसिफिक दिखा सकते हैं। तो चाहे वो ब्रिटेन है, चाहे वो फ्रांस है, चाहे वो जर्मनी है, अमेरिका उनकी भी पार्टनरशिप सीक कर रहा है इस रीजन के लिए। Now what is the way forward? Now Biden's answer to the Europe Asia और the Russia China question has worked well for India. तो ये जो लॉन्ग टर्म चैलेंज है चाइना, जो लॉन्ग टर्म चैलेंज अमेरिका के लिए है चाइना का, ये हमारे लिए भी है। तो अगेन बेशक हमारा स्टैंड रशिया यूक्रेन की लड़ाई में हम रशिया को कंडेम नहीं कर रहे हैं, रशिया हमारा दोस्त है, अमेरिका चाहता भी है कि रशिया को हम कंडेम करें, लेकिन हमने अपनी स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी बनाई रखी है। उसके कारण काफी कुछ हमको सुनने को भी मिला अमेरिका से। जो बाइडन ने कहा भी था कि जी बाकी क्वाड देशों का तो हमको पता है, लेकिन इंडिया का पता नहीं, इंडिया तो नहीं रशिया को कंडेम कर रहा है। लेकिन हमारी अपनी, देखिए वो बात हमने बहुत बार पहले भी डिस्कस करी, हमारी अपनी कुछ मजबूरियां भी हैं, हमारी अपनी दोस्ती भी रशिया के साथ, ऐसे किसी को खुश करने के लिए हम रशिया के साथ पंगा नहीं ले सकते, रशिया के एंटी नहीं हो सकते। लेकिन ये अच्छी बात है कि लॉन्ग टर्म चैलेंज इंडिया और अमेरिका के लिए दोनों के लिए एक है। और ये भी बहुत अच्छी बात है कि अमेरिका भी इंडो पैसिफिक में मल्टीलेटरली या मिनीलेटरलिज्म के मैकेनिज्म के तौर तरीके से काम करना चाहता है, अमेरिका अकेले वहां पे काम नहीं करना चाहता। तो यूएस का जो एम्फेसिस है पार्टनरशिप्स के ऊपर rather than working unilaterally, this is in India's long term interest, because that will mean that India's agency in this region can only grow. So hence the validation of the fact that India can become as the net security provider in the Indo-Pacific region, that uh, जो ये जो धारणा है, ये जो नोशन है, this will only strengthen.
चलिए <clears throat> तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले तो दोस्तों अगर आप इस साल होपफुल हैं, आप अपना मेंस लिखेंगे, राइट, चलो अभी प्रीलिम्स तो अभी हुआ भी नहीं है, प्रीलिम्स का भी रिजल्ट आएगा बाद में, बट चलो अगर आप इस साल अब अगर आपको मौका मिलता है मेंस लिखने का, या अगर आप अगले साल अपना प्रीलिम्स देते हैं, आपका पहला अटेम्प्ट है, जो भी आपका अटेम्प्ट हो, तो दोस्तों अगर आप कोर्सेज लेना चाहते हैं, Sleepy Classes के साथ जुड़ना चाहते हैं, आप अपनी जीएस की प्री कम मेंस ओरिएंटेड तैयारी करना चाहते हैं, तो उसके लिए हमारे पास बहुत बेहतरीन कोर्सेज हैं। ये वेल डिज़ाइन कोर्सेज हैं आपकी प्रिपरेशन के लिए, आपकी प्रिपरेशन कैसे स्ट्रीमलाइन हो सकती है। तो वो जीएस की बात करें तो ये जो हमारे जो कोर्सेज हैं जीएस के, ये प्री और मेन्स दोनों ओरिएंटेड है। देखिए तैयारी हमेशा मेन्स ओरिएंटेड रखनी चाहिए, because चलो prelims is a part of the whole process, लेकिन अब ये नहीं कि प्री के लिए हम आइसोलेशन में तैयारी करेंगे, मेंस के लिए आइसोलेशन में करेंगे। तो ये बहुत कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स है हमारा, तो आप लेना चाहते हैं तो आप टोल फ्री नंबर पे कॉल करके इसके बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। एसे का कोर्स है, मेंस आंसर राइटिंग का कोर्स है, यहाँ पे दिए इसकी प्राइसेस भी दी गई हैं, तो आप इसको अगर देखना चाहते हैं आप कॉल करके इसके बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। चलिए now next article talks about India German ties. Now engagement with Europe की बात करें, देखिए अभी प्रधानमंत्री जी यूरोप के दौरे पे गए। अब जर्मनी में नए चांसलर आए हैं ओलाफ स्कॉल्स, पहले एंजेला मर्केल थे। अब जर्मनी जो जर्मनी के जो चांसलर हैं, अब उनका जो एशिया का दौरा रहा था तो वो एशिया में सबसे पहले कहां गए थे? जापान गए थे, इंडिया नहीं आए थे। Now this is constructed as a sign कि जर्मनी भी, अब देखिए अभी हमने पिछले आर्टिकल में यूएसए की बात करी थी कि USA Asian region, South East Asia, Japan, South Korea, इन सब कंट्रीज के साथ बातचीत कर रहा है और इंडो पैसिफिक में अपनी रेलेवेंस बनाना चाहता है और प्रायोरिटी रखना चाहता है। अब यहां पे हम बात करेंगे जर्मनी भी कैसे अपने आप को एंगेज रखना चाहता है बाय अगेन मिनीलिटरिज्म की बात हो रही है। मिनीलिटरिज्म यानी कि like minded countries, like minded democracies की बात हो रही है कि कैसे वो इस तरह के अलायंसेस बना के वो अपना जो रोल है इंडो पैसिफिक में स्ट्रेंथन कर सकता है। अब जर्मनी को भी थोड़ी नाराजगी है, हालांकि देखिए जर्मनी को तो मजबूरन अपना ट्रेड रशिया के साथ बंद करना पड़ा। गैस जो अब इतनी सारी जो जर्मनी रशिया से लेता था वो ऑब्वियसली अमेरिका ने, जो बाइडन ने ओलाफ स्कॉल्स के सामने कहा था कि भी लड़ाई अगर होगी तो ये नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन तो नहीं बचेगी। खैर जर्मनी रशिया से हमसे छह गुना ज़्यादा ट्रेड करता है, अगर हम दस ग्यारह बिलियन डॉलर्स करते हैं तो जर्मनी साठ सत्तर बिलियन डॉलर का ट्रेड रशिया से करता है। अब हमारे जो रिश्ते हैं, देखिए हमारी जो ज़रूरतें हैं, देखिए हमारा स्टैंड रशिया यूक्रेन के मामले में थोड़ा डिफरेंट हो सकता है as compare to Germany, as compare to France, लेकिन हम इस बात को लेकर बहुत क्लियर थे अभी जब प्रधानमंत्री जी अपने यूरोप के दौरे पे भी गए थे कि जो हमारी एंगेजमेंट है, बायलेटरल जो हमारे रिश्ते हैं जर्मनी के साथ, फ्रांस के साथ, डेनमार्क के साथ, ये हमारे लिए सबसे टॉप मोस्ट प्रायोरिटी बन के रहेंगे। अब हमारी अपनी स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी, अगर हमारे अपने रिश्ते हर एक देश के साथ डिफरेंट डिफरेंट तरीके से हैं, अब कहीं ना कहीं अब ये जो पॉलिसी हमने अपनाई है कि रशिया यूक्रेन के मामले में हमारी पॉलिसी डिफरेंट है than all of you people, but हमारे रिलेशंस आपके साथ, जर्मनी के साथ, यूएस के साथ, फ्रांस के साथ अपनी जगह पे अच्छे रहेंगे। अब ये पॉलिसी के कारण हमारी जो एक ग्लोबल पॉलिटिक्स में, जियो पॉलिटिक्स में जो रेलेवेंस है, that has become like a swing power. बहुत सारे देश जो अब हैं वो इंटरेस्टेड हैं इंडिया की अटेंशन सीक करने के लिए, ठीक है। तो हम एक बहुत स्वीट स्पॉट में हैं जहां पे बहुत सारे देश जो है हमारी सपोर्ट सीक करना चाहते हैं और इंडिया की अटेंशन अपनी तरफ करना चाहते हैं, तो ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात हुई है। लेकिन नेवरदलेस अगर हम अपने इंडिया और जर्मनी के टाइज की बात करें तो क्या इंडिया और जर्मनी के टाइज सिर्फ डेमोक्रेसी तक सीमित है? क्या कन्वर्जेंस जो इंटरेस्ट है इंडिया जर्मनी के बीच में वो क्या सिर्फ डेमोक्रेसी तक सीमित है?
अगर हम अपना ट्रैक रिकॉर्ड देखें कुछ हाल ही में, कुछ पिछले पाँच सात सालों में, देखिए हम दुनिया की लार्जेस्ट डेमोक्रेसी है, ठीक है, हम डेमोक्रेसी को सपोर्ट करते हैं, डेमोक्रेसी को प्रमोट करते हैं, ठीक है, हमारी फ्रीडम स्ट्रगल भी इसी धारणा पे पूरी निर्धारित थी। लेकिन अगर हम अपने नेबरहुड रीजन में देखें, मालदीव्स है, श्रीलंका है, म्यांमार है, नेपाल है, तो लेकिन हम अननेसेसरीली यहाँ पे डेमोक्रेसी पुश करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं। मैं बार बार ये बात कहता हूँ, अगर आप अपने नेबरहुड में उठा के देखेंगे तो कोई एक ऐसी कंट्री का नाम बताइए जो आपको लगता है कि जो बहुत स्टेबल रही हो, एक स्टेबल डेमोक्रेसी सत्तर पचहत्तर साल से रही हो। डेमोक्रेसी स्टेबलाइज नहीं हुई है किसी भी कंट्री में। चलो बांग्लादेश में आज के टाइम पे है, आप श्रीलंका में हाल देख लीजिए आज के टाइम पे क्या चल रहा है, मालदीव्स में देख लीजिए, ठीक है, पाकिस्तान की तो चलो बात ही छोड़ो, वो तो डेमोक्रेसी का वहाँ पे को डी भी नहीं समझ आता होगा कि डेमोक्रेसी का डी भी क्या है। अफगानिस्तान की भी बात छोड़ो। लेकिन हम इतने ज़्यादा कीन नहीं है डेमोक्रेसी को प्रमोट करने के लिए, हम थोड़ी प्रैग्मेटिक बात कर रहे हैं। Because why? Because अगर हम अननेसेसरली डेमोक्रेसी को पुश करना चाहेंगे साउथ एशियन रीजन में, तो चाइना इस बात का एडवांटेज उठाता है। फिर ये जो छोटे छोटे देश हैं ये कहेंगे कि जी इंडिया हमको बुली कर रहा है। तो हमारी पॉलिसी म्यांमार के टुवर्ड्स भी, अब म्यांमार में भी पिछले एक साल से हमने देखा है कि डेमोक्रेसी नहीं है, म्यांमार में मिलिट्री रूल चल रहा है, तो हमारी पॉलिसी टुवर्ड्स म्यांमार भी बहुत प्रैक्टिकल रही है, ठीक है, कि ठीक है हम ये नहीं चाहते कि हम अननेसेसरली कोई चीज़ फोर्स करें और वहां पे फायदा चाइना उठाए उस चीज़ का। तो ये जो डेमोक्रेटिक रैशनल है इंडिया और जर्मनी के बीच में, ये वैलिड होल्ड नहीं करता। तो इंडिया, तो इसका मतलब ये नहीं कि हम डेमोक्रेसी को सपोर्ट नहीं करते हैं, डजंट मीन कि हम एंटी डेमोक्रेटिक फोर्सेस हैं, नहीं, ऐसी बात नहीं है। लेकिन इंडिया और जर्मनी में जो कन्वर्जेंस है वो डेमोक्रेसी के कारण नहीं है। मैंने अभी बात करी ना मिनी लिटरलिज्म में लाइक माइंडेड डेमोक्रेसीज का, हमारे बीच में जो कन्वर्जेंस है वो चाइना को काउंटर करने के लिए है, इंडो पैसिफिक का जो जो कंसर्न है, जो इंडो पैसिफिक का जो थिएटर है, उसमें एक्टिव बने रहने के लिए है। Now even though हम इतनी बात कर रहे हैं, देखिए हमारी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप जर्मनी के साथ पिछले 22 साल से है। हम दोनों देशों ने 2000 में, सन 2000 में स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप डी जो डील थी वो साइन करी थी। लेकिन it is a matter of fact कि चलो इतनी कन्वर्जेंसेस भी हैं, कुछ लो हैंगिंग फ्रूट्स भी हैं। लो हैंगिंग फ्रूट्स कौन से हैं आपके? ट्रेड अग्रीमेंट्स हो गए, है ना, इकोनॉमिक्स हो गया, टेक्नोलॉजी हो गया, climate change, pandemics, vaccine equitability etcetera etcetera. तो ये कुछ लो हैंगिंग फ्रूट्स हैं। लेकिन it remains a matter of fact कि इंडिया जर्मनी अपने रिश्तों को इतना ज़्यादा हार्नेस नहीं कर पाया है। मे बी एक कारण ये भी हो सकता है कि there that there is still lack of understanding of each other strategic cultures and domestic politics, ठीक है। लेकिन आने वाले समय में बहुत एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे कही गई है कि इंडिया और जर्मनी दोनों इमर्ज कर सकते हैं as important poles in shaping the new world order. In fact आपको पता भी होगा इंडिया, जर्मनी, ब्राजील और जापान ये चारों देश जी फोर का भी हिस्सा है। बहुत लंबे अरसे से जो जी फोर देश हैं ये यूएनएससी रिफॉर्म्स की भी बात कर रहे हैं। तो जर्मनी और इंडिया दोनों पोटेंशियल you know candidates हैं परमानेंट सीट्स के लिए एट द यूएनएससी। तो आने वाले समय में इंडिया जर्मनी भी काफी अपनी सिग्निफिकेंट सिनर्जी दिखा सकते हैं। तो ये बात यहाँ पे कही गई है। चलिए, तो आज का लास्ट एडिटोरियल रहेगा द इंपॉर्टेंस ऑफ एमिग्रेंट्स। देखिए दोस्तों, अब जैसे मैंने आपको शुरू में भी कहा था, हर कोई देखिए अब सत्या नडेला है, सुंदर पिचाई है, चलो हर कोई नहीं उस लेवल तक पहुंच पाता। बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे बच्चे हैं, बहुत सारे यंगस्टर्स हैं, बाहर जाते हैं, पढ़ने जाते हैं, नौकरी करने जाते हैं। तो हम जो हमारे सेमी स्किल्ड माइग्रेंट भाई हैं, ठीक है, जो हमारे सेमी स्किल्ड जो माइग्रेंट भाई बहन हैं, उनका जो रोल है उन देशों की इकॉनमी के लिए भी और हमारी इकॉनमी के लिए, उसको इग्नोर नहीं कर सकते हैं। तो लगभग 1.3 करोड़ इंडियंस हैं, नॉन रेजिडेंट इंडियंस हैं, जो तो, जो कि दुनिया भर में रहते हैं। इसमें से लगभग 65% जो इंडियंस हैं वो गल्फ कंट्रीज में रहते हैं, ठीक है, और almost 90% of the Indian migrant जो कि गल्फ रीजन में रहते हैं वो लो और सेमी स्किल्ड वर्कर्स हैं as per the International Labour Organization, ठीक है जी। अब रेमिटेंस की बात करें, ठीक है, यानी कि जो इनकम ये अर्न करते हैं अपने घर पे भेजते हैं, ठीक है, अपनी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए। देखिए, देखते तो वो नेशन बिल्डिंग प्रोसेस में तो इन्वॉल्व हैं भी हैं। तो अगर मान लीजिए कि हमारे जो भाई बंधु हैं केरला में रहते हैं, आंध्रा में रहते हैं, अगर यूएई में काम करते हैं, कुवैत में काम करते हैं, तो वहाँ पे उनकी इकॉनमीज को तो वो हेल्प कर रहे हैं स्ट्रेंथन करने के लिए, लेकिन यानी कि जो डेस्टिनेशन कंट्रीज है, लेकिन जो अपनी कंट्रीज हैं उनको भी कॉन्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, ठीक है। इनफैक्ट देखिए एक बात यहाँ पे ये भी आई है वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के हिसाब से कि जो रेमिटेंस है इंडिया में जो आता है that is substantially higher than even the FDI flows जो कि इंडिया में आती हैं। तो कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है रेमिटेंसेस की हमारी इकॉनमी के लिए, ठीक है। अब जो इंडिया के जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं ये बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंटली कंट्रीब्यूट करते हैं for the socio economic development अपने देश के लिए भी और डेस्टिनेशन कंट्री के लिए भी। Now according to the report by NSO, urban और जो रूरल हाउस होल्ड्स हैं, जो कि अब उनकी जो फैमिलीज हैं जो यहाँ पे रहती हैं, जो ये रेमिटेंसेस रिसीव करते हैं, तो अगर हम बात करें they have they have approximately 23% and 8% better financial capacity respectively than those people जिनके कोई रिश्तेदार भाई बंधु बाहर काम नहीं करते हैं, इंडिया के बाहर काम नहीं करते हैं, ठीक है। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट 2021 की, तो देखिए दोस्तों ये रोल ऑफ इंडियन डायस्पोरा से रिलेटेड आर्टिकल है। तो ये रिपोर्ट की जो फाइंडिंग्स है, दो लाइनें हैं ना, ये दो लाइनें अगर आपको याद रहेंगी, अगर आपको कोई क्वेश्चन इस थीम से पूछा गया है तो आप उसको लिख देंगे, थोड़ा आपको मार्क्स ज़्यादा मिल जाएंगे उस बात के, ठीक है। अब यहाँ पे हमने मार्क्स मैक्सिमाइज करने, रैंक लेना है, जनरल बातें तो हर कोई लिख के आएगा, थोड़ा सा हम स्पेसिफिक बातें लिख देंगे तो हमारी फिर you know सोने पे सुहागे वाली बात हो जाती है। Now as per World Bank report 2021 जो एनुअल रेमिटेंसेज हैं जो इंडिया को ट्रांसफर होते हैं that is estimated to be around 87 billion dollars. तो अगेन इतनी एफडीआई नहीं इंडिया में आती जितनी हमारे पास रेमिटेंसेज आते हैं। सिग्निफिकेंस की बात करें, देखिए besides being a win win situation for the destination UAE, Saudi etcetera, या अगर हम होमलैंड कंट्री की बात करें, जो लेबर माइग्रेशन है that is a very good hedging strategy against unsystematic risk for any economy, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल यहाँ पे नेपाल की बात करिए, नेपाल में अर्थक्वेक आया था 2015 में, कितना डेवेस्टेटिंग अर्थक्वेक था। नेपाल वैसे भी बहुत गरीब देश है, उनकी इकोनॉमी पूरी तरह से बर्बाद हो गई थी, लेकिन ओवरसीज नेपालीज जो इंक्रीज रेमिटेंसेज हैं, now that is 30% of the GDP. तो नेपाल की इकोनॉमी को जो उसके जो वर्कर्स हैं जो कि एमिग्रेट करके बाहर जाते हैं, इंडिया में आते हैं, किसी और कंट्री में जाते हैं, वो कितना कंट्रीब्यूट करते हैं अपने रेमिटेंसेस के थ्रू नेपाल की जीडीपी को। तो बहुत जरूरी है कि जो माइग्रेंट लेबर है उनकी सेफ्टी और वेलबींग के लिए सरकार खास ख्याल रखे। यहाँ पे आपको बताना चाहूंगा एक, एक, एक इंटीग्रेटेड ग्रीवेंस रिड्रेसल पोर्टल बनाया गया था बाय the name of मदद। ये लॉन्च किया गया था सरकार के द्वारा 2015 में। आ, हमारे जो माइग्रेंट्स हैं, जो इमिग्रेंट, जो माइग्रेंट लेबर जो बाहर जाते हैं उनकी सेफ्टी और वेलफेयर के लिए। अब यहाँ पे इमिग्रेशन बिल की कुछ बात करेंगे, provisions of the immigration bill, ठीक है। तो यहाँ पे भारत सरकार ने एक प्रपोज किया था एक न्यू इमिग्रेशन बिल इन 2021, जो कि एम करता है कि जो इमिग्रेशन मैनेजमेंट है और वेलफेयर ऑफ इमिग्रेंट वर्कर्स, इसको कैसे इंटीग्रेट किया जा सकता है। तो यहाँ पे प्रपोज किया गया था, मॉडिफाई, एक प्रपोज, एक प्रपोजल रखा गया था कि कैसे जो इमिग्रेशन चेक रिक्वायर्ड ये जो मैकेनिज्म है इसको कैसे मॉडिफाई किया जा सकता है for the category of workers applying for migration to 18 notified countries. अब ये जो एमिग्रेशन चेक रिक्वायर्ड कैटेगरी है, ईसीआर कैटेगरी, ये मेनली कंप्राइज करती है उन लोगों से जो जिन्होंने 10वीं पास नहीं करी है। अब ऑब्वियसली उनके पास इतनी स्किल सेट नहीं है, इतनी नॉलेज नहीं है, लेकिन फिर भी वो बाहर जाना चाहते हैं, छोटा मोटा कोई काम करना चाहते हैं, अपनी फैमिली को सपोर्ट करना चाहते हैं, and they face the challenge of risky informal emigration and subsequent hardships abroad definitely. तो ये बिल जो है this will make it mandatory for all the category of workers to register before their departure to any country in the world, and this will obviously ensure better protection for them, that will support them and safeguard them in case of vulnerabilities. चलिए दोस्तों, जाने से पहले क्वेश्चन यूपीएससी पीवाईक्यू ये 2014 में आया था। नाउ क्वेश्चन है, there is some concern regarding the nano particles, तो ये साइंस एंड टेक से रिलेटेड है। There is some concern regarding the nanoparticles of some chemical elements that are used by the industry in the manufacture of various products. Why? क्यों? Number one, they can accumulate in the environment and contaminate water and soil. Number two, they can enter the food chains. Number three, they can trigger the production of free radicals. दिए गए ऑप्शन में से कौन सा सही ऑप्शन है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। और दोस्तों जाने से पहले question frame from editorials, Asia के जो नए कोलिशंस हैं, Asia's new coalitions are a response to Xi Jinping's unilateralism and his quest for regional hegemony. Critically evaluate करिए इसको 150 शब्दों में। और सेकंड ऑप्शन है Germany India ties gives rise to emerging multipolarity in the international system. क्या आप इस बात से सहमत हैं? तो हैं तो इसको कमेंट करिए 200 शब्दों में। चलिए दोस्तों, आज की डिस्कशन एनालिसिस में इतना ही रहेगा। मिलेंगे कल और एनालिसिस के साथ। तो आप अपना ध्यान रखिए और पढ़ते रहिए। Thank you so much. Jai Hind.